Press the bell icon and never miss any update from What's up Bollywood. Hello everyone, मैं हूं श्रेया और आप देख रहे हैं व्हाट्सअप बॉलीवुड। इस साल हमने Bigg Boss सीजन 14 में बहुत सारे एक्स कंटेस्टेंट्स को अपीयर होते हुए देखा है, लेकिन इंटरेस्टिंगली जल्द ही Bigg Boss सीजन 14 में Bigg Boss सीजन 13 के एनिमीज एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए दिखाई देंगे। जी हाँ, आपने एकदम सही सुना। रिपोर्ट्स की माने तो जल्द ही Bigg Boss सीजन 14 में paras chhabra की एंट्री होने वाली है और वो भी devoleena bhattacharjee को सपोर्ट करने के लिए। अब हम ये सब जानते हैं कि किस तरह से Bigg Boss सीजन 13 में ये दोनों एक दूसरे को आंखों आंखों नहीं देखना चाहते थे। ऐसे में जब वो Bigg Boss सीजन 14 में एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे तो आने वाला एपिसोड बेहद इंटरेस्टिंग हो जाएगा। आइए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं इनकी स्टोरी।
Bigg Boss सीजन 14 में हमें हर दिन कोई ना कोई ड्रामा देखने को मिलता है। शो के मेकर्स हमेशा ही इस शो में नए ट्विस्ट लाने की कोशिश करते हैं। अब जल्द ही Bigg Boss सीजन 14 के घर में हाउसमेट्स के कनेक्शन की एंट्री होने वाली है। घर वालों का कनेक्शन बनकर बहुत से TV stars Bigg Boss season 14 के घर में एंट्री करने वाले हैं। आपको बता दें, कुछ रिपोर्ट्स में कहा गया है कि बिंदु दारा सिंह राखी सावंत को सपोर्ट करने Salman Khan के शो में आएंगे। इस बीच रिपोर्ट्स आ रही हैं कि Bigg Boss सीजन 13 की शान रह चुके paras chhabra भी सीजन 14 में अपनी धमाकेदार एंट्री मारने वाले हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट में ये क्लेम किया जा रहा है कि paras chhabra इस वीकेंड घर वालों से मिलने वाले हैं। रिपोर्ट्स की माने तो Paras Chhabra Bigg Boss season 14 में devoleena bhattacharjee के कनेक्शन बनकर जाएंगे। इस सीजन में paras chhabra devoleena bhattacharjee को सपोर्ट भी करेंगे। सोर्सेज की माने तो paras chhabra बीते कुछ समय से चंडीगढ़ में शूटिंग कर रहे थे, लेकिन Bigg Boss में एंट्री करने के लिए उन्होंने मुंबई की फ्लाइट पकड़ ली और यहां पहुंच चुके हैं। उनका कोरोना टेस्ट भी करवाया जाएगा, जिसके बाद उन्हें Bigg Boss के घर में जाने की इजाजत मिल जाएगी। paras chhabra Bigg Boss के बाकी कनेक्शन के साथ घर में एंट्री लेंगे। भले ही इस बार paras chhabra devoleena bhattacharjee के कनेक्शन बनकर इस शो में एंट्री कर रहे हैं, लेकिन दोनों के बीच का रिश्ता ऐसा नहीं है। वो एक दूसरे के दुश्मन बनकर रह चुके हैं। बता दें, Bigg Boss सीजन 13 में पारस और देवोलीना के बीच की लड़ाई रश्मि और सिद्धार्थ शुक्ला की वजह से बढ़ गई थी। ऐसे में Bigg Boss का नया एपिसोड देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा।
क्या आप Bigg Boss सीजन 14 में paras chhabra को देखने के लिए एक्साइटेड हैं? कमेंट्स के जरिए हमें जरूर बताइए और ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहिए व्हाट्सअप बॉलीवुड।